बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए ब्रेड और Gajar की बहुत ही यूनिक और मज़ेदार recipe लेके आया हूँ। दो गाजरों को अच्छे से छील के हमने इस तरह से काट लेना है और हमारे पास है यहाँ पे ब्रेड। ब्रेड के स्लाइसेस को हम इस तरह से क्यूब्स में काट लेंगे। बहुत ही आसानी से जल्दी से ये काम हो जाता है। तो ये देखें, दो स्लाइस आपने लेने हैं ब्रेड के, ठीक है। इस तरह की आपने कटिंग कर लेनी है। उसके बाद खूबसूरत सा एक ब्लेंडर का जग लेंगे और इस ब्रेड को हम इसमें ऐड कर देंगे, बटन दबा देंगे। हमने यहाँ पे इसके ब्रेड क्रम्स बना लेने हैं, ठीक है। ये 30 सेकंड के अंदर अंदर बन जाते हैं और उसके बाद एक खूबसूरत सी प्लेट में हम इसको निकाल लेंगे। ये लें जी, अगर इसके आप ब्रेड क्रम्स मज़ीद Recipes के लिए बनाना चाहते हैं तो उसको थोड़ा सा आप सेक लें। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोबारा से खूबसूरत सा जग लेंगे ब्लेंडर का और Gajar जिसको हमने काटा था इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हमें यहाँ पे पानी चाहिए होगा क्योंकि हमने इसको ब्लेंड करना है, तो इसमें इससे आसानी होगी। ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे हमने गाजरों को अच्छी तरह से ब्लेंड करना है। यहाँ पे कोई भी Gajar का पीस रहना नहीं चाहिए। ठीक हो गया। अब चलते हैं मेन recipe की तरफ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे और यहाँ पे हमें चाहिए एक लीटर खुला फुल ऑफ क्रीम, जो मिल्क होता है वो वाला, डिब्बे वाला भी यूज़ कर सकते हैं। ढक्कन रख देंगे, फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि जल्दी बॉयल आ जाए और हमारा टाइम बच जाए। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे अब हम फिर से इसको अच्छे से पकाएंगे, दूध को इसको गाढ़ा करेंगे और जैसे अच्छे से इसमें तीन चार बॉयल आ जाएंगे तब हमने जो गाजरों को ब्लेंड किया था उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। ये लें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये recipe यकीन करें इतनी यूनिक है ना, एक दफ़ा आप इसको बनाएंगे तो आप इस recipe को बार बार बनाएंगे और आपको मज़ा आ जाएगा कि इस तरह से भी Gajar की recipe बनाई जा सकती है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अच्छे से इसकी मिक्सिंग करेंगे, फ्लेम को एक दफ़ा फिर हाई कर देंगे ताकि इसकी जल्दी से पकाई हो सके। तो कलर देखें माशाल्लाह से कितना खूबसूरत आ गया है। इसी दौरान अगर आप चैनल पे नए हैं जनाब तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करेंगे। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होता जाएगा और देखिएगा कलर भी इसका कितना यूनिक और कितना खूबसूरत सा आएगा। ये ब्रेड क्रम्स, दो स्लाइसेस के मैं ब्रेड क्रम्स ले रहा हूँ, ठीक है। क्वांटिटी का आपने ख़ास ख्याल रखना है, इससे क्या होगा कि फाइनल जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत अच्छे आएंगे। अब हम जिस तरह जैसे इसको पकाते जाएंगे ना, इसमें आपको गाढ़ापन फील होता जाएगा, यानी कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी हाई हो जाएगी। आप चाहें तो उसकी जगह खोया भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें माशाल्लाह से जब ये सिचुएशन आ जाए तब वन फोर्थ कप इसमें चीनी का काफ़ी होगा, क्योंकि गाजरें भी बहुत मीठी होती हैं और दूध में भी एक मिठास होती है, ठीक है। ये चीनी चले जाएगी इसमें। और अगली चीज़ है हमारे पास किशमिश। किशमिश को जब भी यूज़ किया करें अच्छे से धोकर यूज़ किया करें और साथ इसमें गिरी ऐड कर देते हैं। आप बादाम भी ऐड कर सकते हैं, पिस्ता भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस recipe में छोटी इलायची नहीं मैच करेगी, ठीक है, वो आप रहने दीजिएगा। जब इतना गाढ़ा हो जाए तो आपने उतार लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो Fiaz Ansari Food Secrets channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दुआ में याद रखिए, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़। चिकन Recipes के लिए, बिरयानी Recipes के लिए, पुलाव Recipes के लिए, यमी एंड Tasty Recipes के लिए, breakfast recipe के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए।